देखिए, कई बार हम लोग कोई भी स्ट्रैटेजी जब हम फॉलो करने के लिए निकलते हैं तो हमारे सामने बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं कि हम उन सब स्ट्रैटेजी को किस तरीके से एग्जीक्यूट करें। आज ऐसे ही एक शानदार स्ट्रैटेजी मैं आपके लिए लेके आया जो कि ये काम करता है बहुत सटीकता से। आपको मैं लगभग हमेशा ही कहता हूँ कि मार्केट में सबसे ज़्यादा मार्केट जब बंद होता है तो उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है पिछले दिन का हाई और पिछले दिन का क्लोज बहुत ज़्यादा मायने रखता है। वो इसलिए मायने रखता है क्योंकि हाई पे सबसे ज़्यादा सेलर्स जमा हो जाते हैं और बायर्स भी होते हैं। अगर मार्केट अगले दिन ऊपर खुलता है तो ऑटोमेटिकली वहाँ से सेलर्स निकल जाते हैं, बायर्स रह जाते हैं। क्लोज एक ऐसी जगह है जहाँ पे मार्केट में दोनों रहते हैं, बायर्स सेलर्स दोनों मौजूद होते हैं। अगले दिन मार्केट अगर क्लोज को छू के जिस तरफ बढ़ता है तो वहां पे आपका प्रॉफिट निहित और निश्चित होता है। एक उदाहरण मैं आपको जरूर देना चाहूंगा। यहाँ पर अगर आप देखेंगे किस तरीके से हमें ट्रेड लेना है, किस तरीके से हमें अपनी चीज़ों को संजो के रखना है और सावधानी पूर्वक हमें ट्रेड लेना है, मार्केट किस तरीके से काम करता है। हमारा टारगेट पॉइंट होगा 100, इससे अधिक मत रखिएगा। बैंक निफ्टी में काम कर रहे हैं तो 100 मेरे ख्याल से काफ़ी होता है, पर्याप्त होता है। 100 पॉइंट में तो आप जग जीत सकते हैं अगर आप रोज सिर्फ 100 पॉइंट अगर लेना सीख गए तो बहुत होता है, क्योंकि समय के साथ साथ फिर आपके कैपिटल्स फिर बढ़ते जाते हैं अगर आपको एक धारा अगर मिल जाता है तो। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी जो मैं बात कर रहा था कि मार्केट जब आपके क्लोज के पास आता है, सिर्फ बात क्लोज की होगी कि क्लोज के पास अगर मार्केट आता है तो ऐसे समय पे आपका क्या कर्तव्य बनता है, आप किस तरीके से चीज़ों को देखते हैं, आइए उसके बारे में थोड़ा सा पहले देख लेते हैं। जब मार्केट क्लोज के पास आता है तो हमेशा याद रखिएगा कि मार्केट वहाँ पे ठहरेगा नहीं। सबसे पहली बात तो यही है कि मार्केट ठहरेगा नहीं उस जगह पे। तो मार्केट अगर उस जगह पे ठहरेगा नहीं तो फिर क्या करेगा, तो मार्केट वहाँ से निकल जाएगा। कहाँ निकल जाएगा, ध्यान से देखिए। अगर हम देखते हैं ये 26 तारीख का क्लोज है, हमारा स्ट्रेटेजी ये होगा कि अगला कैंडल अगर मार्केट क्लोज के पास आ रहा है, अगले दिन अगर मार्केट क्लोज के पास आ रहा है, उसके बाद क्या करता है। उदाहरण के तौर पे 27 तारीख को जब मार्केट खुला तो ये क्लोज के पास आया और फिर ऊपर बंद हुआ। सबसे पहला कैंडल, ये ध्यान देने वाली बात है। अगर पहला कैंडल क्लोज के पास आ रहा है और क्लोज के ऊपर, पिछले दिन के क्लोज के ऊपर बंद हो रहा है, तो समझ जाइए कि फिर यहाँ पे बायर्स बैठे हैं, इसमें शक नहीं है, इसमें बायर्स बैठे हैं। मतलब यहाँ पर बायर्स का दबदबा बहुत शानदार रहेगा। अगर दोबारा सुनिए ध्यान से कैसा काम करता है। पिछले दिन के मार्केट गैप अप ओपन हुआ, अगले दिन ये देखिए ये वाला गैप अप ओपन हुआ है, गैप अप ओपन हुआ, मार्केट धीरे धीरे करके मार्केट क्लोज के पास आया और 15 मिनट जब खत्म होने को रहेगा, मार्केट पिछले दिन के क्लोज के ऊपर खत्म हुआ।
इसका मतलब क्या है कि बायर्स बहुत ज़्यादा है, तो बायर्स मार्केट को नीचे नहीं आने दे रहे। और अगला कैंडल नहीं है, प्रूफ भी कर दिया। अगला कैंडल देखिए पिछले दिन के क्लोज के ऊपर ही है। यही आपको समझ जाना चाहिए कि मार्केट हमारा टारगेट 100 पॉइंट का है, वहां से मार्केट चला जाए 2000 पॉइंट, 200 पॉइंट, 500 पॉइंट, हमें सिर्फ 100 पॉइंट लेके बाहर निकल जाना है। आइए देखते हैं, आपको बहुत आसानी से यहाँ से कितना पॉइंट ऊपर गया मार्केट। यहाँ पे लगभग मार्केट 500 पॉइंट के आसपास मार्केट ऊपर गया था। खैर हमें 100 पॉइंट की बात है, हम 100 पॉइंट हम ले लेंगे वहां से। देखते हैं कि और कहीं पे ये, ये वाला एक देखिए, अब देखिए ध्यान से देखिएगा इसको, ये 28 तारीख का, ठीक है, 27 तारीख का कैंडल यहाँ पे क्लोज हुआ है। अगला दिन मार्केट यहाँ पे खुल रहा है और वो क्लोज के पास गया। देखिए क्लोज तक पहुंचना ये जरूर, क्लोज के पास भी अगर पहुंचता है तो वहां पे आपको बायर सेलर्स बहुत मात्रा में मिलते हैं। और मार्केट जैसे ही उसके पास पहुंचता है, क्या हुआ यहाँ पे, पहले मार्केट पहले नीचे आया, फिर धीरे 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 ऊपर गया। ये इंडिसीजन कैंडल है। लेकिन मार्केट आया था पिछले दिन के क्लोज के लगभग लगभग पास तक पहुंच चुका था, और वहां से फिर बंद कहाँ हो रहा है, क्लोज के पास से पहुंच के ऊपर जाके बंद हुआ। जैसे ऊपर जाके बंद हुआ, यहाँ पे आपके दिमाग में पहले क्लिक करना चाहिए कि मार्केट यहाँ से बुलिश होने वाला है। क्यों? क्योंकि नीचे क्लोज के पास जो बायर्स है उन्होंने मार्केट को धकेल के फेंक दिया शुरुआती दौर में। तो अगले कैंडल पे आप बिल्कुल मार्केट को आप बाय करके चल सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। और मार्केट यहाँ से देखिए 100 पॉइंट तक मार्केट अपने आपको ट्रेड दिया है। हाँ, भले ही यहाँ से फिर गिरावट आया, लेकिन हमारा काम क्या है, हमारा काम है सिर्फ और सिर्फ 100 पॉइंट लेना। आइए देखते हैं आगे के समय में मार्केट ने और भी कुछ दिया है क्या। हम्म, ये वाला देखिए, ये वाला देखिए, ये वाला आपको प्रॉफिट नहीं देगा, ये वाला आपको नुकसान देगा। किस तरीके से? क्योंकि मैं आपको सिर्फ यही नहीं बताऊंगा अरे देखिए हर बार काम करेगा, नहीं, ऐसा नहीं होगा। कुछ बार काम नहीं भी करेगा। वो किस तरीके से देखिए, ये कैंडल यहाँ पे क्लोज हो रहा है, क्लोज होने के बाद अगला कैंडल क्लोज के पास आया लेकिन नीचे बंद हुआ है। लेकिन यहाँ पे नीचे बंद होने के बाद ये मार्केट बंद कैसे हो रहा है उसको भी आप अगर थोड़ा ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे दोनों बातें हैं। अगर आपको प्राइस एक्शन का थोड़ा नॉलेज है, अगर सीधा सीधा देखने जाते हैं तो हिसाब से ये क्या है, ये एक बेरिश कैंडल है, लेकिन साथ में एक हैमर जैसा भी है ये। लेकिन हम जो कह रहे हैं कि अगर इसके नीचे क्लोज हो रहा है, पिछले दिन का क्लोज कहाँ पे, यहाँ पे है, लेकिन ये क्लोज कहाँ हो रहा है, उस क्लोज के नीचे हो रहा है जब मार्केट खुल रहा है, तो उस हिसाब से तो यहाँ पे पुट लेना चाहिए था, लेकिन अगले ही मार्केट यहाँ से ऊपर चला गया।
अगला पॉइंट अगर मार्केट यहाँ से ऊपर चला गया तो बेशक यहाँ पे आप खुशी खुशी अपना स्टॉप लॉस दे दीजिए। स्टॉप लॉस कितना होना चाहिए आपका? स्टॉप लॉस आपका होना चाहिए 50 पॉइंट का, उससे ज़्यादा स्टॉप लॉस मत दीजिए, ज़रूरत ही नहीं है। उससे ज़्यादा स्टॉप लॉस देने की ज़रूरत नहीं है। मार्केट जैसे 50 पॉइंट तक पहुंचता है आप वहाँ से निकल जाइए। तो कुल मिला के हमारे हिसाब से आपका जो प्रॉफिट और लॉस का रेशियो होना चाहिए वो आधे से ज़्यादा, आधा आधा होना चाहिए। मतलब अगर आपका दस रुपये अगर नुकसान होता है तो जब जब फ़ायदा होगा तो कम से कम बीस रुपये का फ़ायदा होना चाहिए, ताकि अब पिछले दिन का नुकसान की भरपाई हो जाए। तो स्टॉप लॉस हम रखेंगे पचास पॉइंट का और टारगेट हम रखेंगे सौ पॉइंट का, ताकि मार्केट में आप अच्छी तरीके से चीज़ों को समझ लें। ये वाला देखिए, अगले दिन की बात है, एक तारीख को यहाँ पे मार्केट क्लोज हुआ, पहला कैंडल यहाँ पर बन रहा है, बड़ा कैंडल बना और पिछले कैंडल पिछले क्लोज के नीचे क्लोज हुआ। ये वाला जो कैंडल क्लोज हुआ दो तारीख का, पिछले कैंडल के नीचे क्लोज हुआ मार्केट। अगला पॉइंट देखिए, अगला पंद्रह मिनट सीधा मार्केट एकदम एकदम नीचे 200 के पास, मतलब पंद्रह मिनट के अंदर मार्केट लगभग 250 से 300 पॉइंट मार्केट नीचे चला गया। तो कई कबार होगा कि आप देखते रह जाएंगे, आपके आंखों के सामने आपका प्रीमियम बढ़ते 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 चला। आपने तो 100 पॉइंट का सोच रखा है, लेकिन कभी कभार ऐसा मोमेंटम जब आता है तो आप सिर्फ पकड़े रहेंगे मोबाइल को या अपने सिस्टम को देखते रहेंगे, मार्केट इतना जल्दी उस दिशा में मोमेंटम देता है जिस दिशा में आपने ट्रेड लिया है, फिर आपको जो फायदा होता है वो बहुत खतरनाक और अप्रतिम होता है। कभी कभार आप ऐसे जगह पे जाओ जैसे मार्केट देखिए, हमने तो कह दिया आपको 100 पॉइंट लेना है, लेकिन मार्केट उस दिन, ये दो तारीख की बात है, मार्केट बहुत तेज गति से मार्केट वहां से नीचे टूट के गिरा था। तब सिर्फ 100 पॉइंट नहीं जा रहा था, वो 50-60 पॉइंट एक एक झटके में, एक एक सेकंड में मार्केट नीचे आ रहा था और धीरे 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 कर करके कर करके वो सीधा 250 से 300 पॉइंट मार्केट नीचे चला आया। हाँ, उसके बाद देखेंगे तो फिर मार्केट वहां से हल्का बुलिश हुआ, दो घंटे के आसपास मार्केट में फिर गिरावट आया। तो इसीलिए कई कबार आपको ऐसे बोनस पॉइंट भी मिल सकते हैं, आप उसके लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा ये बोनस पॉइंट के लिए। और वो बोनस पॉइंट आपके हुए जो लॉसेस है, आपने अगर महीने में तीन चार लॉस भी अगर करते हैं, वो बोनस पॉइंट से वो लॉस के भी पैसे निकल जाते हैं। तो ये जो स्ट्रेटजी है ना, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांग, ये दिखने में सुनने में बहुत साधारण लगता है, क्योंकि लोगों को ज़्यादा कॉम्प्लेक्स स्ट्रेटजी पसंद आती है, साधारण स्ट्रेटजी लोगों को पसंद नहीं आती। जहाँ पे चार दस इंडिकेटर लगेंगे, जहाँ पे चीज़ों को हम दो तीन इंडिकेटर के सहारे अगर तीनों मैच करता है तो ही ट्रेड लेंगे, ऐसे जो कॉम्प्लेक्सिटी जो हम लोग पैदा करते हैं उन लोगों के लिए ये स्ट्रेटजी है नहीं। और सबसे ज़्यादा नुकसान वही लोग करते जो ज़्यादा कॉम्प्लेक्स कर देते ट्रेडिंग लेने को। ऐसा होगा वैसा होगा वैसा होगा तो ही मैं ट्रेड लूँगा।
एक चीज़ को देख के मैं ट्रेड लूंगा नहीं। तो ऐसे लोगों को ज़्यादा कभी फ़ायदा हो नहीं सकता। जो लोग चीज़ों को बहुत आसान भाषा में देखते हैं, आसान नज़रों से देखते हैं, उनका ट्रेड बहुत जल्दी और बहुत ज़बरदस्त, बहुत जल्दी सफल भी हो जाता है। इस बात को आप लोग याद रखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपसे मैं अगले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।